हैं। फाइनली आप देखिए, ये देखिए, मैं बचूंगा वैसे, सिर्फ आपको दिखा रहा हूं, ये देखिए। ग्रेटिट्यूड अपने एटीट्यूड को समझता है, because positive attitude determines the highest altitude of your life and the same way your solitude determine. ऊपर यू धब्बा लगा के चला जाता है। आया कि कोई इंसान आया और आप पे धब्बा लगा दिया, कोई इंसान आया आप में छेद करने की कोशिश किया, लीजिए पेचकस मार दिया। मैंने एक स्टेटस डाला था, उस स्टेटस पर लिखा था कि वो आईना तोड़ दीजिए जो आईना आपकी बुराई करता हो, जो आईना आपको ये बताता हो कि आप बदसूरत हैं, जो आईना आपको ये याद दिलाता हो कि आप कमजोर हैं, उस आईने को तोड़ दीजिए। कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे करने जा रहा हूं और जो आपके दिलो दिमाग में, जहन में, रूह में जाना जरूरी है। मेरे हाथ में एक व्हाइट कलर का पेपर है, ब्लैंक पेपर। इसको आप जरा देखिए, सपोज करिए कि ये आप खुद हैं और आप कोई इंसान आता है आपके ऊपर यूं धब्बा लगा के चला जाता है। आया कि कोई इंसान आया और आप पे धब्बा लगा दिया, कोई इंसान आया आप में छेद करने की कोशिश किया, लीजिए पेचकस मार दिया, छेद हो गया आपके अंदर। एक और छेद मारा, आपके अंदर दो छेद हो गया। अब आपके पास धब्बे, आपके पास छेद, ये सारी चीजें हो रही है और आप अंदर से टूटते जा रहे हैं। लेकिन जरा गौर से समझिए, फिर आप क्या करते हैं, ये धब्बे और ये छेद उतने मायने नहीं रखते, लेकिन अगर आपने अपने साथ कुछ ऐसा कर दिया, पहली बार आपने कोशिश की, आप नहीं जले, फिर आपने, आप इसको थोड़ा गौर से समझिएगा क्योंकि थोड़ा सा डिफिकल्ट चीज है, थोड़ा थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा दिमाग लगा के समझना होगा। आपने फिर क्या किया, फिर से कोशिश की, फिर आप बच गए, आप फिर से आ रहे हैं, फिर से आप कोशिश कर रहे हैं, फिर से आप बच गए, आप फिर से कोशिश करेंगे, आपके अंदर अभी भी छेद है, आपके अंदर जो है कि कहीं ना कहीं वो धब्बे पड़े हुए हैं और आप लकी हो रहे हैं बार बार, आप बार बार बच जा रहे हैं, लेकिन फिर भी आप अंदर से इतना टूट चुके हैं ना, अंदर से इतना मायूस हो चुके हैं ना, आपके दिलो दिमाग में इतने छेद हो चुके हैं ना, इतने धब्बे लग चुके हैं ना, इतनी निगेटिविटी आ गई है ना, फिर से आप जलाएंगे इस चीज को और आप फाइनली देखिएगा कि आप अपने आप को क्या करते हैं, आप अपने आप के साथ क्या करते हैं। अब फाइनली आपके साथ अभी भी हो गया, अब फाइनली फिर से मैं कोशिश करता हूं, राइट, वो तो मेरा फेलियर था, अब फिर से मैं कोशिश करता हूं। यहां पे लाइटर लेके आना चाहिए था एग्जाम्पल देने। अब फिर से आप कोशिश करते हैं, फाइनली आप देखिए ये देखिए, मैं बचूंगा वैसे, सिर्फ आपको दिखा रहा हूं। ये देखिए, आप देख रहे हैं, ये देखिए, अब आप चले गए, मैं इसको बुझा देता हूं। एग्जाम्पल मैं आपको क्या बताना चाहता हूं मालूम है, जब आपके ऊपर किसी ने धब्बा लगाया तो आप जिंदा थे, जब आपके ऊपर किसी ने छेद किया तो आप जिंदा थे, लेकिन जब आपने खुद को आग लगा दी तो आज आप मौत के घाट उतर गए, आप जो है पूरी तरीके से नष्ट नाबूद हो गए, फना हो गए, बर्बाद हो गए पूरी तरीके से। और साथ में हमारे साथ कुछ ऐसा ही आजकल हो रहा है कि हम अपने आप का इंपॉर्टेंस नहीं समझते हैं। कुछ लाइनों से शुरू करना चाहूंगा कि सूरज से रोशनी है, चांद से चांदनी है, सूरज से रोशनी है, चांद से चांदनी है, खुदा से बंदगी है, काजल और पारों से नहीं, खुद से जिंदगी है, खुद से जिंदगी है। तो खुद को समझना सीखो, खुद को आंको, खुद को तलाशो, खुद को जांचो, खुद को परखो, खुद को आबाद करो, खुद को जो है कि संभालो, खुद को सजाओ, खुद को सजो, खुद को समझो। That is called self love. पिछली वीडियो में, पिछले लेक्चर में हमने बात की थी एट टाइप्स ऑफ लव, आठ तरीके की मोहब्बत के बारे में। उसमें से एक तरीका जो मैंने आपको बताया था, फिलौटिया बताया था, Self Love के बारे में बताया था, खुद से मोहब्बत के बारे में बताया था। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, हम अपने आप को खुद को जला रहे हैं, खुद को बर्बाद कर रहे हैं। अरे ये क्या मोहब्बत है? अरे आप भी यार क्या मोहब्बत करते हो, आंखें तुम्हारी देखती है, काजल किसी और को लगाते हो, पैर तुम्हारा चलता है, मालिश किसी और के पैर की करते हो, और सोचता है दिमाग तुम्हारा, सर किसी और का दबाते हो, भूख तुम्हें लगती है, खाना बाबू सोना करके किसी और को खिलाते हो। क्या मोहब्बत करते हो, क्या मोहब्बत करते हो तुम, क्या मोहब्बत करते हो? जरा समझो इस बात को। माना कि मोहब्बत करना जरूरी है, माना कि मोहब्बत करना जरूरी है, लेकिन खुद से मोहब्बत के बिना यह जिंदगी अधूरी है। तुम भी क्या मोहब्बत करते हो? अरे बीमार तुम होते हो, इलाज किसी और का कराते हो, सोचते तुम हो, जुबां किसी और के शब्दों में तलाशते हो, दिक्कतें तुम्हारे पास आती है, नींद तुम्हें आती है, सुलाते किसी और को हो, और भूख खुद को लगती है, खिलाते किसी और को हो। क्या मोहब्बत करते हो यार, क्या मोहब्बत करते हो तुम, क्या मोहब्बत करते हो तुम, क्या मोहब्बत करते हो। किताबें खुद पढ़ते हो, ज्ञान किसी और में तलाशते हो, किताबें खुद पढ़ते हो, ज्ञान किसी और में तलाशते हो, और यूं ही तुम्हारे पास बहुत सी दिक्कतें हैं, फिर भी किसी और की दिक्कतों को समझते हो। तुम भी क्या मोहब्बत करते हो। दूसरों की मोहब्बत को जांचने और तलाशने के लिए, तलाशने के लिए तुम्हें खुद से मोहब्बत करना सीखना होगा, क्योंकि खुद से मोहब्बत करने वाला इंसान ही एक दूसरे की मोहब्बत को समझता है। इसलिए खुद की मोहब्बत को समझो, खुद से मोहब्बत करना सीखो।
जब हम खुद से मोहब्बत नहीं करते तो हमारे साथ क्या होता है? जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल दूं कि एक गुलाब का फूल है, वो गुलाब का फूल अगर आप उससे उसको लाइक करते हो, उसको पसंद करते हो, तो उस गुलाब के फूल को तोड़ लोगे उसकी खुशबू के लिए। लेकिन अगर उससे मोहब्बत करते हो तो कभी ये नहीं चाहोगे कि वो गुलाब का फूल टूटे। आप हमेशा ये चाहोगे कि वो गुलाब का फूल खिलखिलाता रहे, मुस्कुराता रहे और यूं ही जो है हंसता रहे। मेरे आंगन में यूं ही जो है कि पूरी तरीके से वाइट और रेड करके माहौल बनाता रहे। आप ये चाहोगे उस गुलाब के लिए। लेकिन आजकल हमारे साथ क्या हो रहा है, हम अपने आप को तोड़ रहे हैं, हम अपने आप को खुद को हम अपने आप को खुद को पूरी तरीके से निचोड़ रहे हैं, हम अपने आप को डिप्रेशन में ले जा रहे हैं, हम अपने आप को तनाव में ले जा रहे हैं, हम अपने आप को स्ट्रेस में ले जा रहे हैं, हम अपने आप को एंग्जाइटी में लेके जा रहे हैं। अरे हमें अगर खुद से मोहब्बत है, जिससे मोहब्बत होती है उसको इंसान पाता है, उसको संभालता है, उसको सजाता है, उसको निखारता है, उससे मोहब्बत करता है। लेकिन आज हम खुद को तोड़ रहे हैं तो क्या आज हमें खुद से मोहब्बत है? खुद से मोहब्बत नहीं है। मैं आपको दो वर्ड शेयर करना चाहूंगा, लॉनलीनेस और जो है कि सॉलिट्यूड। लॉनलीनेस और सॉलिट्यूड। जब आप तन्हा होते हो ना, अकेले होते हो, तो आपके पास ऑप्शंस दो होते हैं, एक लॉनलीनेस का, एकाकपन का, तन्हाई का, जहां पे आप अकेला महसूस करते हो, जहां पे आपको लगता है you need a partner, आपको एक कोई ना कोई पार्टनर की तलाश है, कोई आपको पार्टनर चाहिए। वहां पे आप मायूस हो जाते हो, वहां होपलेस हो जाते हो, वहां डिप्रेशन में चले जाते हो, वहां करेजलेस हो जाते हो, क्योंकि उस वक्त आपको किसी ना किसी पार्टनर की याद आती है, मोहब्बत किसी दूसरे इंसान की मोहब्बत की याद आती है। लेकिन सॉलिट्यूड में क्या होता है, सॉलिट्यूड में अपने अकेलेपन को, अपनी तन्हाई को आप क्रिएटिव जोन में लेके जाते हो, जहां पे अपने आप को तराशते हो, जहां अपने आप को चमकाते हो, जहां आप अपने आप को निखारते हो, जहां अपने अपने आप को आप खुद समझते हो, अपनी ताकत को समझते हो, वहां पे आप मजबूत होते हो। आप एक किसी पुजारी से जाइए, किसी साधु से जाइए, किसी जो है कि ऐसे इंसान से जाइए खुदा के रास्ते में जो है हो, जो भगवान के रास्ते में चला गया हो, मतलब उससे आप जरा पूछे, जो माउंटेन पे, जो हिल स्टेशन पे, हिलो हिल एरियाज में जो बैठकर पहाड़ों पे जो है कि कहीं ना कहीं जप रहे हैं नाम, अपने आप में तन्हाई में है, अपने आप को आंक रहे हैं, अपने आप को तलाश रहे हैं, अपने आप को जो है अपनी ताकत को पहचान रहे हैं, कि आप जरा उनसे पूछे कि क्या आपके पास लॉनलीनेस है, आपके पास जो है कि सॉलिट्यूड है। वो बोलेंगे मेरे पास सॉलिट्यूड है, मैं अपनी ताकत को समझना सीख रहा हूं, मैं अपने आप को जांच रहा हूं। तो वही चीज है कि अगर रूम में आप बंद हैं और रूम में बंद हो के आप दोबारा की दुनिया के बारे में सोच रहे हैं, तो आप हमेशा डिप्रेशन का शिकार होंगे और खुद से नफरत करने का जो है कि सिलसिला आप शुरू कर देंगे। लेकिन अगर उसी रूम में बंद करके आप अपने आप को तराश रहे हैं, अपने आप को तलाश रहे हैं, अपने ज्ञान को बढ़ा रहे हैं, ज्ञान को प्रकाशित कर रहे हैं, तो आप कहीं ना कहीं ये समझ लीजिए कि आप सही रास्ते पर चल रहे हैं और you are following the path of actually solitude. आप सॉलिट्यूड का रास्ता अपनाए हुए हैं और सॉलिट्यूड के रास्ते पे चल रहे हैं। क्योंकि इंसान वही इतिहास रचता है जो अपनी ताकत को समझता है, अपने जो है कि एक सॉलिट्यूड को समझता है, अपने ग्रेटिट्यूड, अपने एटीट्यूड को समझता है। Because positive attitude determines the highest altitude of your life, and the same way your solitude determines that how creative you are, how brightened you are, how actually innovative you are. You have to understand, आपको ये चीज समझनी होगी।
But you don't understand. तो Khud se Mohabbat करने के कुछ टिप्स मैं आपको बताता हूं। सुबह आप उठिए, आराम से ध्यान लगाइए, आराम से अपने बारे में अच्छा थोड़ा सा सोचिए, अपने आप को चेहरे को देखिए और बोलिए यह आईना मुझे नहीं सही बताता है, तो आईने को तोड़ के निकाल दीजिए। खुद खुद का आईना बन जाइए, खुद खुद की मोहब्बत बन जाइए, खुद खुद का आईना बन जाइए, खुद खुद की दवा बन जाइए, खुद खुद का इलाज बन जाइए, खुद खुद का एक हॉस्पिटल और मेडिकल स्टोर बन जाइए, खुद खुद का बन जाइए। तब आपको लगेगा। एक्चुअली हमारे साथ क्या होता है ना, आजकल जिंदगी इतनी भाग दौड़ की, इतना स्ट्रेस जोन है ना, हम जॉब पे जाते हैं, हम बिजनेस में जाते हैं, हम कहीं ना कहीं जाते हैं, तो हमारे साथ क्या होता है कि हम वहां से थक कर आते हैं, चूर होकर आते हैं, हम पूरी तरीके से थके हुए होते हैं मेंटली फिजिकली। जब हम आराम से लेटे हुए होते हैं, हमारे अगल बगल कोई नहीं होता, हम तन्हाई, अकेलापन, लोनलीनेस महसूस करते हैं। उस वक्त that time that moment we need a partner, हमें एक साथी की जरूरत होती है, एक राही की जरूरत होती है। उस राही को तलाशने के लिए हम इंस्टाग्राम पे जाते हैं, हम व्हाट्सएप पे जाते हैं, हम फेसबुक पे जाते हैं, हम इधर उधर एप्लीकेशन टिंडर पे जाते हैं, अलग अलग एप्लीकेशन पे जो है कि अपने पार्टनर को ढूंढने की, तलाशने की कोशिश करते हैं। मतलब हम कहीं ना कहीं अपनी तन्हाई को, अपने सॉलिट्यूड, अपने सॉलिट्यूड को हम उसको लोनलीनेस में कन्वर्ट करके और हम अपने ताकत को ना समझ के, अपने आप को ना टाइम देके हम उस वक्त किसी ऐसे इंसान को चाहते हैं जो हमारा हमारा साथ दे। वहां पे बहुत बड़ी दिक्कत होती है। इसीलिए हमें उस वक्त क्या करना पड़ता है, जब ऐसे इंसान को मोहब्बत होती है, ऐसे इंसान को जो है कि लाइफ पार्टनर मिलता है, तो वो इंसान उस इंसान के सामने बहुत ज्यादा सेक्रीफाइस करता है, क्योंकि इमोशनली वो बंदा वीक है, कमजोर है। और जब उसको कोई लाइफ पार्टनर मिलेगा या मिलेगी तो वो उसी के हिसाब से चलेगा जैसे कि वो चाह रही हो, जैसे कि वो चाह रहा हो। तो you are getting the points. उस वक्त जो है कि दिक्कत होती है। आप इस बात को एकदम बहुत बहुत अच्छे तरीके से समझिए और आप सोचिए कि जिससे आप मोहब्बत करते हैं, आप किसी लड़की से, किसी लड़के से मोहब्बत करते हैं, उसकी आंखों में आप आंसू नहीं देखना चाहते। आप माँ से मोहब्बत करते हैं, माँ को हर खुशियां ला के देना चाहते हैं। आप घर वालों से मोहब्बत करते हैं, घर वालों के लिए पूरा जान आप जो है न्यौछावर करते हैं। लेकिन जरा सोचिए कि आप खुद से जो मोहब्बत करते हैं, खुद की बदन, खुद की आंखें, खुद का दिमाग, खुद का मस्तिष्क, खुद का पेट, खुद का लीवर, खुद की पैर, खुद का पैर, खुद का हाथ, ये खुद का जो शरीर है, वो सारी चीजें आपको ला के दे रहा है। लेकिन आप जरा सोचिए कि खुद से आप कितनी मोहब्बत करते हैं, उसी खुद को आप कोसते हैं और उसी खुद को कोसते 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 आप एक दिन जो है कि कहीं ना कहीं टेंशन का शिकार हो जाते हैं और आप बीमार हो जाते हैं। क्या यही है खुद से आपकी मोहब्बत? नहीं है ये मोहब्बत, ये फाइलोटिया नहीं है, ये Self Love नहीं है, ये लोनलीनेस है, ये एक तरीके का डिप्रेशन है, ये निगेटिविटी है, ये पेसिमिज्म है। आप इसको जरा गौर से समझिए, बहुत गहराई से समझिए, समझने वाली बात। लेकिन हमारे साथ क्या हो रहा है? हम तलाश किसी और को रहे हैं, हम अपनी खुशियां किसी और में देख रहे हैं, हम अपना साथी किसी और में तलाश रहे हैं, हम अपने जो है कि फन, अपना इंटरटेनमेंट, अपनी मस्ती, अपनी खुशी किसी और में ढूंढ रहे हैं। जरा सोचिए कि आपको कब तक कोई इंसान खुशी दे पाएगा।
आज मैं हूं जहां कल कोई और था, ये भी एक दौर है, वो भी एक दौर था। आज जो आपके साथ है कल वो आपके साथ नहीं होगा, और ही और she will get away from you and after that you will be just alone. फिर आप अकेले हो जाओगे। मैं एक छोटा सा वाक्य आपके साथ शेयर करूंगा। एक इंसान को एक लड़की से मोहब्बत हो जाती है, बहुत गहरी मोहब्बत हो जाती है। हर खुशी वो उस लड़की में तलाशता है, हर खुशी वो जो है कि उस लड़की में ढूंढता है, उसके साथ रहना चाहता है, उसके साथ पूरी जिंदगी बिताना चाहता है। लेकिन अचानक उस एक दिन क्या होता है कि वो लड़की का फिलाडेल्फिया, अमेरिका की बात है, वो जो उसका ट्रांसफर हो जाता है। लड़की जाने लगती है, लड़का उसको देखता है, लड़का उससे बात करता है, नहीं मत जाओ। लड़की कहती है मेरा जॉब है, मुझे जाना पड़ेगा। लड़का कहता है कि ठीक है, मैं भी अपनी नौकरी छोड़ देता हूं और मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूं, क्योंकि वो उसके बिना रह नहीं पा रहा था, उसके बिना जी नहीं पा रहा था, उसके बिना अपने आप को समझ नहीं पा रहा था, उसके बिना अपने वक्त को गुजार नहीं पा रहा था, उसके बिना अपनी जिंदगी को संभाल नहीं पा रहा था। उस वक्त उस लड़की के पीछे पीछे वो चला गया। जहां पर उस लड़की का ट्रांसफर हुआ था, अपनी जॉब को, अपनी नौकरी को, अपने बिजनेस को, अपने व्यापार को छोड़कर वो उस लड़की के पीछे चला जाता है। और आखिरकार क्या होता है कि एक महीने बाद वो लड़की उसे छोड़ देती है और फिर वो लड़का पूरी तरीके से लोनली हो जाता है, अकेला हो जाता है, तन्हा हो जाता है। जहां पे उसके दोस्त यार थे, फैमिली थे, मेंबर्स थे, पुराने पुराने यार थे, वो यारों को छोड़कर वो नए शहर में जाता है उस लड़की की मोहब्बत के पीछे, और वो मोहब्बत धोखा दे देती है। वहां पे वो अकेला हो जाता है, तन्हा हो जाता है, नया हो जाता है, बेगाना हो जाता है। फिर से उसको एक आता है कि लाइनें याद आती कि आज मैं रो रहा हूं, कल मैं हंस रहा था, आज मैं नफरत में हूं, कल मैं मोहब्बत में था। मैंने मोहब्बत को नहीं समझा, नफरत ने मुझे समझ लिया। तो यही चीज हमारे साथ होती है जब आप अपनी खुशी को किसी और पे डिपेंड हो जाते हैं खुशी के लिए। तो मेरे ख्याल से जो आज का लेसन है, जो आज की बात है, बहुत डिटेल्स में है, बहुत आराम से मैंने बातें बताई है, मैंने पेपर का एग्जाम्पल दिया, बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज की बात आपको बहुत प्यार से समझ में आएगी। और आप start loving yourself from right now, अभी से अपने आप से, खुद से मोहब्बत करना शुरू करिए, देखिए जिंदगी बदल जाएगी और आप कहीं ना कहीं हमेशा खुश रहोगे और तंदुरुस्त रहोगे और क्रिएटिव और इनोवेटिव बनोगे। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो, जिंदगी शुभ हो, खुद से मोहब्बत करिए।